हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त Ankur Gahlot, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Ankur Gahlot photography में। दोस्तों आज हम Canon के EOS R5 camera जो Canon ने अपना मार्केट में नया लॉन्च करा है, जो कि एक फुल फ्रेम Mirrorless Camera है, उसके बारे में जानेंगे। दोस्तों Canon ने बहुत ही अच्छा कैमरा मार्केट में उतारा है अपना, जो कि बहुत ही अच्छे फीचर्स के साथ में है। तो दोस्तों आइए जानते हैं उन फीचर्स में कि Canon ने अपने Mirrorless Camera, जो फुल फ्रेम कैमरा है मिररलेस का कैमरा Canon का, उसमें क्या क्या नए नए फीचर्स इन्होंने दिए हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं। तो दोस्तों जैसे कि ये एक फुल फ्रेम Mirrorless Camera है और इसके अंदर दोस्तों कंपनी ने बहुत ही अच्छे फीचर्स दिए हैं, जैसा कि 8K video है, यानी कि 8K की क्वालिटी तक हम इसमें वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा फीचर्स है कि 8K की हम वीडियो क्वालिटी इसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं, 4K की क्वालिटी हम रिकॉर्ड कर सकते हैं। कि दोस्तों जैसा कि अगर हमें 8K की वीडियो क्वालिटी हमें रिकॉर्ड करनी है तब हमारे कैमरे में क्या FPS रहेगा, 4K की क्वालिटी के लिए हम कहाँ तक अपना FPS set कर सकते हैं। तो दोस्तों <clears throat> इन्होंने 8K की क्वालिटी के लिए सिर्फ 30 FPS तक की ही हमें ऑप्शंस अवेलेबल कराया हुआ है और इससे ज़्यादा अगर हम करना चाहें तो 30 FPS से अगर हम ऊपर जाते हैं तब हम इसमें 8K की वीडियो नहीं शूट कर पाएंगे। और अगर हम 60 की स्पीड पे, 60 की 60 FPS पे, 120 FPS पे वीडियो 4K तक की हम क्वालिटी रिकॉर्ड कर सकते हैं। यानी कि अगर हमें स्लो मोशन शूट करना हो तो हम 4K की क्वालिटी पे शूट कर सकते हैं और हम 8K की वीडियो क्वालिटी के लिए 30 FPS का ऑप्शन सेलेक्ट करके हम इसको शूट कर सकते हैं। दोस्तों एक और बहुत अच्छा इन्होंने ऑप्शंस दिया है कि इन्होंने अपनी कैमरे की बॉडी में, यानी कि जो Canon का EOS R5 mirrorless camera है, इस कैमरे की बॉडी में इन्होंने इमेज स्टेबलाइजेशन का ऑप्शंस दिया हुआ है, जो कि बहुत ही अच्छा ऑप्शंस है।
यानी कि जैसे कि अगर हम लो लाइट में फ़ोटोग्राफी करते हैं, वीडियोग्राफी करते हैं, कम शटर स्पीड पे फ़ोटोग्राफी या वीडियोग्राफी करते हैं, तो क्या होता था पहले कि पहले दूसरे कैमरों में या पहले मिररलेस कैमरे में ये ऑप्शंस नहीं था, तो हमारा हमें कम लो लो लाइट में या तो हमें ट्राइपॉड यूज़ करना पड़ता था या मोनोपॉड यूज़ करना पड़ता था। अब क्या कि दोस्तों इन्होंने बॉडी के अंदर इमेज स्टेबलाइजेशन दिया है, तो इसका ये बेनिफिट हो गया कि हमें मोनोपॉड और ट्राइपॉड इतना यूज़ करने की हमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम अपना थोड़ा सा कंट्रोल जो है अपना करके इसके द्वारा हम बहुत अच्छी फ़ोटोग्राफी कर सकते हैं। यानी कि हैंडसेट का जो आ, कमी थी कि विदाउट ट्राइपॉड या विदाउट मोनोपोड के कम स्पीड पे या कम लाइट में हम फ़ोटो वीडियो शूट करते थे तो हैंडशेक का हमें डर रहता था कि हमारी वीडियो में या फ़ोटो में हैंडशेक ना हो जाए। तो ये डर भी हमारा इस कैमरे में जो ऑप्शन दिया है कि इमेज स्टेबलाइजेशन का बॉडी के अंदर उन्होंने बहुत ही अच्छा ऑप्शन दिया है, तो ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन है दोस्तों। और एक ऑप्शन इन्होंने बहुत अच्छा ये दिया है कि पहले जो मिररलेस के कैमरे थे उनमें सिर्फ सिंगल स्लॉट था कार्ड का, यानी कि एक ही कार्ड हम उसमें अपना यूज़ कर सकते थे। बट क्या है कि अब इन्होंने ये ऑप्शंस डबल कर दिया है, यानी कि अब ये दो कार्ड के साथ में हमें ऑप्शंस अवेलेबल करवाते हैं Canon EOS R5 के अंदर। यानी कि Canon EOS R5 में अब हम दो कार्ड लगा सकते हैं, एक कार्ड हमारा हम SD card लगा सकते हैं, दूसरा हम CF card लगा सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा इन्होंने ये ऑप्शंस हमें अवेलेबल करवाया है दोस्तों। एक ऑप्शंस ये भी इन्होंने बहुत अच्छा हमें अवेलेबल करवाया है इसके अंदर कि अगर हम ऑटो फोकस ट्रैकिंग में जाते हैं तो पहले क्या था कि हम आई कांटेक्ट आई ट्रैक कर सकते थे या फेस ट्रैक कर सकते थे, बट इन्होंने अब बहुत ही एक्स्ट्रा ऑप्शंस इसमें दे दिया है कि हम पर्टिकुलर एक बॉडी को भी सेलेक्ट करके उसकी ट्रैकिंग कर सकते हैं ऑटो फोकस के द्वारा, फेस ट्रैक कर सकते हैं, आई ट्रैक कर सकते हैं। अगर हम वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी में जाएँ तो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी में हम बर्ड को ट्रैक कर सकते हैं ईज़िली, और कैट को ट्रैक कर सकते हैं, डॉग को ट्रैक कर सकते हैं, काउ को ट्रैक कर सकते हैं, लॉयन को ट्रैक कर सकते हैं। मतलब इसी तरीके से पर्टिकुलर एक बॉडी को हम सेलेक्ट करके उसकी ट्रैकिंग ऑटो फोकस के द्वारा बहुत ही ईजी वे में कर सकते हैं। तो ये दोस्तों बहुत ही अच्छा इन्होंने ऑप्शंस दिया है, तो ये भी हमारे लिए बहुत ही कामयाब है। बहुत ही अच्छे फीचर्स के साथ में इन्होंने ये कैमरा लॉन्च करा है। तो दोस्तों जितनी इस कैमरे के बारे में मुझे नॉलेज थी मैंने आपके साथ में शेयर करी है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बराबर वाले बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा जिससे कि आने वाले वीडियो के नए नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल जाएँ। दोस्तों आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि इस वीडियो कैमरे में के बारे में और वीडियो आपको कैसा लगा, हमें किस और चीज़ पे वीडियो बनानी चाहिए फ़ोटोग्राफी से रिलेटेड, वो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो दोस्तों मैं आ, कोशिश करूँगा कि उन टॉपिक्स में मैं आपको वीडियो बना के दूँ। तो दोस्तों अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों।